प्रभास ने सालार पाथ दो पर दिया बड़ा संकेत। इंडिये टिडे डॉट आयन को दिये एक्स्क्लूसिव इंटर्व्यू में प्रभास ने सालार दो के बारे में बात की। उन्होंने बताया कि कहानी तैयार है और जल्दी शूटिंग शुरू होने वाली है। प्रभास फिलहाल अपनी नवीनतम फिल्म सलार पाथ एक की सफलता का आनन ले रहे है। प्रशांत नील निर्देशित इस फिल्म में प्रित्मिराज सुकुमारन भी मुख्य भूमिका में है। फिल्म का सीक्वल बनाया जाएगा। इंडियेटडे.IN के साथ एक विशेश साक्षात कार में प्रभास ने सलार पाथ 2 की टाइम लाइन और 2024 के लिए अपने मंत्र के बारे में खुल कर बात की। प्रभास सालार टू पर प्रभास ने सालार पागदो के बारे में बात की प्रभास ने इंडिये टडे.in से कहा कहानी पहले से ही तयार है और हम बहुत जल्द शुरू करने जा रहे हैं दर्शकों के लिए फिल्म को जल्द से जल्द पेश करने का लक्षय है मुझे पता है कि कई मेरे प्रशन सक इसकी रिलीज का बेसबवी से इंतजार कर रहे हैं हम जल्दी सालार भागदो के विवरन का अनावरन करेंगे 2024 के लिए अपने मंत्र के बारे में प्रभास ने उल्लेक किया कि वह विभिन शैलियों के साथ प्रयोग करना चाहते हैं और अपने दर्शकों को आश्चरे चकेत करते रहना चाहते हैं 2024 के लिए प्रभास अपने मंत्र पर मेरे पास कोई विशिष्ट मंत्र नहीं है प्रभास ने साजह किया इसके बाद उन्होंने कहा, मेरा एक मात्र लक्षे अपने काम से दुनिया भर में अधिक्तम लोगों का मनुरंजन करना है मैं जो भी फिल्में चुनता हूँ उसके पीछे यही प्राथमिक विचार है अगली फिल्म भविश्य को ध्यान में रखकर बनाई जाने वाली है सालार एक मजबूत सामुहिक फिल्म है और अगला प्रोजेक्ट एक होरर फिल्म है मैं विभिन शैलियों का पता लगाना चाहता हूँ ताकि दर्शकों का मनुरंजन हो और मुझे उम्मीद है कि वे मेरी भविश्य की फिल्मों को भी उतना ही प्यार देंगे जितना उन्होंने सलार को दिया है सालार पार्ट एक सीसफाय पहले ही वैश्विक स्तर पर 500 करोर रुपय का आकड़ा पार कर चुकी है फिल्म में शुती हासन मुख्य भूमिका में है इसका निर्मान होमले प्रोडक्शन्स द्वारा किया गया है सुनने और देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों